मिलना बिछड़ना। और मिलना बिछड़ना तो दस्तूर है ज़िंदगी का, और बीते हुए पल कभी लौट के नहीं आते। यही तो सबसे बड़ा कसूर है ज़िंदगी का। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार PVR Study में। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया मस्त चल रही है। आज एक नई अपडेट लेकर के मैं आया हूँ। क्लास सेवन्थ NCERT mathematics, जिसमें कुछ व्हाइट बोर्ड पे क्लास चली थी, उन वीडियोज में थोड़ा थोड़ा कुछ डिसमिस हो रहा था, मतलब संतुलन नहीं बैठ रहा था आवाज़ और वीडियो स्क्रीन का, तो मैं इसको अपडेट कर रहा हूँ। ठीक है, क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा, इसमें क्या क्या पढ़ना है सब कुछ क्लियर है और बहुत ही बेहतरीन ढंग से पिक्चर के माध्यम से हम आपको दिखाएंगे, तस्वीरों के माध्यम से समझाएंगे। मतलब एक प्रकार ये समझ लो कि पढ़ाएंगे नहीं, हम आपको सिखाएंगे, एकदम सिखाएंगे। बस क्लास को आप पूरा देखना, हम आपको बताएंगे एक परिमाप क्या होता है, क्षेत्रफल क्या होता है, इसको कैसे नापते हैं और बहुत सारी चीज़ बताएंगे इसमें। बस आप हमें पूरा एंड तक देखिएगा। जो पेड़ ओड़ लगाए हैं ना, इनका हम सब अभी पूरा परिमाप और क्षेत्रफल इनकी नाप नाप के दिखाएंगे आपको, क्वेश्चन भी करवाएंगे, अभ्यास प्रश्न। ठीक है, तो बहुत कुछ होने वाला है। घर द्वार क्या कैसे क्षेत्रफल निकालते हैं, आपके यहाँ भी बंटवारा वटवारा होगा तो आप कुछ आइडिया लगा लेंगे इसमें, समझ रहे हैं ना। चलें आगे बढ़ें फिर नेक्स्ट। आइए, रेडी हो सभी? एक बार यस बोल दीजिए कमेंट करके कि हाँ हम रेडी हैं। चलो भैया, सबसे पहले बात करते हैं क्षेत्रफल क्या होता है और परिमाप क्या होता है। इंग्लिश में इनको मेरे भाई बोलते हैं Perimeter एंड इनको बोलते हैं Area. अब कहते हैं ना क्या कि बातों से ही नहीं समझ में आती जिंदगी, बातों से ही नहीं समझ में आती है जिंदगी, कुछ हादसे भी जरूरी हैं सबक सिखाने के लिए। बिल्कुल सही सुने आप, सिचुएशन के अकॉर्डिंग मैंने आपको क्यों बताया, अभी बाद में विस्तारित उसको बताएंगे। आइए देखिए, यहाँ पर क्या है ना, अगर मैं आपको बिना किसी एग्जाम्पल के समझाऊं तो आपको ये परिमाप परिमाप समझ में नहीं आएगा। ये एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन से हो सकता है आपको कम क्लियर हो, तो हम सबसे पहले आपको फिगर के माध्यम से क्लियर कर देते हैं क्षेत्रफल और परिमाप। ठीक है, समझिए, यहाँ पर आपको दो फिगर दिख रहे हैं, अच्छे से दिख रहा है सबको, बढ़िया से दिख रहा है? ठीक है भैया, आओ चलो चलो। देखिए, हमें सबसे पहले आ, मान के चलते हैं कि परिमाप फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है? परिमाप। तो परिमाप क्या होता है, जैसे ये मान लो फिगर, आपको लेटर दिख रहा है ना एक, आ, इसको मैं जूम करके आपको दिखाऊं, पहले इसी के बारे में विस्तार से बात करेंगे फिर आगे बात करेंगे। चलो, आइए, अगर हमें इसको लेमिनेशन कराना है, ऐसे आपके पास डॉक्यूमेंट होगा, बोलो है ना, रिजल्ट होगा आपके पास, बर्थडे सर्टिफिकेट होगा, कुछ होगा। लेमिनेशन जानते हो, ऊपर एक पॉलीथीन चढ़ाई जाती, पन्नी मशीन में डाल करके, इसे फटे ना हो, सभी जानते होंगे लेमिनेशन। नहीं जानते तो अपने घर में अपने पापा दादा मामा से पूछ लेना, बताएंगे वहाँ। तो लेमिनेशन जो होता है क्या होता है भैया, ये चारों तरफ नहीं होता ऐसे, ये क्या होता है पता है, ये जो लेमिनेशन होता है पूरे पर होता है, पूरे पर, मतलब समझ रहे हो, यानी पूरे पर ऐसे हो जाएगा, पूरे पे, यानी ये पूरे पूरे आकार, मतलब जितना भी ये दिख रहा है पूरे पे ऐसे लेमिनेट करेंगे तो ये ढक जाएगा पूरा, समझ रहे हो। लेमिनेशन का मतलब ये नहीं पोत दो इस पे करी खा ला के, कोयला पोतने को नहीं बोल रहे हैं, एक पॉलीथीन चढ़ती है। यानी हमारा कहने का ये उद्देश्य है कि जो लेमिनेशन होता भैया वो क्या होता है पता है यार, तुम क्वेश्चन भी गड़बड़ कर दिए इस लेमिनेशन के चक्कर में, वो पूरा पूरा कवर कर लेता है। तो ऐसी स्थिति में हम क्या निकालेंगे, परिमाप निकालेंगे नहीं, उसे क्या बोलेंगे, क्षेत्रफल, ठीक है। लेकिन अगर आप ये देखो बाउंड्री, ये बाउंड्री देखो अलग कलर की है ना, अगर हमें ऐसे किनारे किनारे पे कुछ लगवाना होता साइड साइड में, जैसे यहाँ पर मान लो मैं ब्लैक वाला चला दे रहा हूँ देखो, आ, या ब्लैक थोड़ा कम मज़ा आएगा इसमें, थोड़ा दूसरा कलर ले लो, अभी देखते हैं। मान लो ये कलर हो गया, हाँ एक मिनट यार, तो जैसे अगर ये कलर करना है ना किनारे किनारे, इसके लिए क्या होता है, परिमाप होता है। कुछ आप समझ पा रहे हो कि नहीं? अगर कहें कि हमें इस सर्टिफिकेट के चारों तरफ रेड कलर का टेप चिपकाना है, क्या करना है, टेप चिपकाना है, और हम दुकानदार के पास जाएं और उससे बोलें कि भैया हमें इसी सर्टिफिकेट में टेप लगानी है चारों तरफ, हमें टेप दे दीजिए। टेप जानते हो ना जो लगाते हैं चारों तरफ, उसको सिक्योरिटी के लिए या कुछ भी के लिए। तो दुकानदार कैसे जानेगा कितना टेप लगेगा, हम्म, कितना लगेगा, लंबाई चौड़ाई। मैं नहीं कह रहा हूँ पूरा बंडल खरीद लाओ, नहीं, जितना इसमें लगे उतना ही लाओ। तो इसके लिए क्या निकालेंगे, परिमाप। परिमाप का मतलब ये होता है कि चारों साइड का हिसाब होता है, बस इधर का, इधर का, इधर का, इधर का, बस बीच से नहीं मतलब होता है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं, तो अगर इसका लंबाई बीस सेंटीमीटर है, अगर इसका लंबाई कितना है, मान लो बीस सेंटीमीटर है, ठीक है भैया, तो ये बीस हो जाएगा, इधर वाला, इधर वाला भी बीस हो जाएगा, और इधर तो कुछ कमी है, दस है मान लो, ठीक है। तो परिमाप कितना होगा, चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। तो 20, 20, 40, 10, 50 और 10 इधर का 60, यानी परिमाप कितना हो जाएगा, 60 सेंटीमीटर। यानी हमें जो टेप चाहिए इस सर्टिफिकेट को चारों तरफ लगाने के लिए वो 60 सेंटीमीटर का टेप चाहिए। कितने का, 60 सेंटीमीटर का टेप चाहिए। समझ में आया ना?
परिमाप समझ के परिमाप क्या होता है? ऐसे नहीं समझ में आएगा मुंह के बताने से। लेकिन क्षेत्रफल क्या होता है? अगर हमें इसी को लेमिनेशन कराना होता तो फिर हम क्या निकालते इसका क्षेत्रफल, यानी वो पॉलीथीन जो है कितनी साइज की चाहिए, तो उसके लिए इसका हम क्षेत्रफल निकालते हैं। क्षेत्रफल जानते हो? लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी लंबाई 20 और ये 10, तो 20 दहमा 200, यानी हमें जो पॉलीथीन चाहिए वो 200 सेंटीमीटर स्क्वायर की चाहिए। अगर लेमिनेशन के लिए पॉलीथीन चाहिए जो पूरे को कवर करे तो 200 सेंटीमीटर स्क्वायर की चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर हमें टेप चाहिए चारों तरफ लगाने के लिए, उसके लिए हम परिमाप निकालेंगे। परिमाप कितना, क्या समझा आपने? अरे भैया यही परिमाप का मतलब 60 सेंटीमीटर, ठीक है। देखिए अगर ये रिवर्स हो जाए जहाँ तक हम निकले थे तो ठीक है, नहीं तो काफ़ी कुछ गलत हो गया, उधर ऊपर क्वेश्चन कट गया है। बैक हो तो रहा है, वैसे हो जाना चाहिए सब। ए भाई आजा, अपने असली रूप में आजा। आ गया क्वेश्चन यार, आ गया, बहुत बहुत धन्य है हम। क्वेश्चन मिट गया था ना उधर, अभी और पीछे हो जाएगा ये। ये अपने असली अवतार में आ गया, बहुत अच्छा, वेरी गुड। यही तो कमाल है डिजिटल बोर्ड का, ठीक है। तो बात क्या कर रहे थे, परिमाप और क्षेत्रफल ना, हम आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझाएंगे इसको। सबसे पहले आपको समझ में आ जाए, बस हमारी यही कोशिश है, और वो बहुत अच्छे तरीके से, ऐसे गंदा वाला नहीं। अब देखिए इसमें मैथ वाला अभी किताबी भाषा बाद में बताऊंगा, पहले मैं प्रैक्टिकली बता रहा हूँ। परिमाप और क्षेत्रफल एक एक के समझ में आना चाहिए, सिर्फ एक के नहीं सबके। जैसे ये पेड़ आपको दिख रहा है ना, इधर दिख रहा है 1 2 3 4 5 6 दिख रहा है ना। अगर कहा जाए कि ये क्या है, एक बगीचा टाइप का है, इस बीच में जो जगह दिख रही भैया, यहाँ पर कुछ उगाया जा रहा है, मान लीजिए गेहूं उगाया गया, धान कुछ भी, और इसमें बहुत से जानवर आके इसको खा ले रहे हैं। पता है ना आपको, बहुत सारे जंगली जानवर आते हैं, खा जाते हैं। तो अगर किसान चाहता है कि भैया हमें इसको कुछ ऐसा बाड़ लगा दें इसमें, बाड़ जानते हो ना, रस्सी वगैरह तार वगैरह, जिससे इससे इसमें जानवर ना आ पाए, तो क्या करेंगे इसके लिए बताओ? इसमें बाड़ लगाने के लिए क्या चाहिए, बोलो क्या चाहिए? इसमें बाड़ लगाने के लिए हमें मान लो रस्सी चाहिए, हाँ, तो रस्सी खरीदने दुकान पे जाओगे तो उसको क्या बताओगे? वो पूछेगा भैया कितनी रस्सी चाहिए, तो क्या कहोगे? हाँ बोलो क्या कहोगे, कितनी रस्सी चाहिए बोलो। तो आप इसका क्या निकालोगे, परिमाप निकालोगे, और परिमाप ले जाकर के दुकानदार के खोपड़ी पटक दोगे, लो इतना चाहिए। समझ में आया कैसे? जैसे देखो, अगर इसका भाई लंबाई जो है, इधर साइड लंबाई है ना ये, अगर ये लंबाई इसकी जो है 40 मान लो मीटर है, और ये चौड़ाई इधर वाली जो दिख रही मान लो 20 मीटर है, ठीक है, तो इसका क्या होगा परिमाप? चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। 40 इधर 40 इधर भी होगा, 40 40 अस्सी अस्सी और 20, सौ और 120, यानी रस्सी कितनी चाहिए आपको? 120 मीटर चाहिए। समझ में आया? कुछ लोग कहेंगे कि सर जी अगर मान लो खेतवा हमारा तिरकोना है, इधर चालीस है उधर चालीस है ये नहीं है, उधर कुछ और है इधर कुछ और है, तो कितना लगेगा? तो मैंने कहा नहीं, चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। अगर ये तिरकोना है, तिरछा मिर्छा है, ठीक है, कुछ और अगर अलग तरह का है, मान लो कि इधर चालीस है, ठीक है, इधर आपका पंद्रह है, इधर आपका पच्चीस है, अलग अलग है, हो सकता है भाई तिरछा मिर्छा कहीं कहीं खेत रहता है ना, तो ऐसी स्थिति में आप सबका अलग अलग जोड़ोगे। समझ में आया? ये क्या हो गया परिमाप। लेकिन ऐसी कंडीशन अगर हो जाती है अलग अलग तो फिर क्षेत्रफल निकालना थोड़ा सा कठिन हो जाता है। वैसे मैं अभी आपको कठिन वाला बता नहीं रहा हूँ, ठीक है। तो परिमाप और क्षेत्रफल आप समझ गए रियल में, प्रैक्टिकली समझ गए ना? नहीं समझे अभी, अभी अंदर से दिल कह रहा है कि थोड़ा थोड़ा समझे हैं, लेकिन ये अब नहीं बताना चाहता आदमी, बोर हो गया। नहीं, मैं बताऊंगा, आइए सुनिए और आगे देखिए। मैं आपको क्या बता दिया कि इसका परिमाप का यूज कहाँ है, प्रयोग कहाँ है। जैसे देखो आ, होता नहीं है दुकान पे आप गए, वो कह रहा है कंघी ले लो, कंघी ले लो, कंघी ले लो, और तुम्हारे खोपड़ी में बाल नहीं है, टकला है, तो काहे लोगे कंघी? तुमको मतलब लगे ना हाँ इसका प्रयोग कहाँ होता है, क्या करना है, तभी तो लोगे ना। तो ज़रूरत महसूस होनी चाहिए। अब बच्चे को कहा जाता है पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, वो ससुरा बिल्कुल नहीं पढ़ता है। काहे नहीं पढ़ता है? क्योंकि उसको पता है पेपर वेपर होता नहीं है, कोई एग्जाम ना हो रहा है ना कोई वैकेंसी आ रही, काहे को पढ़े। लेकिन अब पता चलता है रेलवे ग्रुप डी वाले को देखो अभी कैसे ताबड़तोड़ गिर पड़े थे, आ गई भैया डेट आ गई, पेपर है परसों से, अब आज रात में सोएगा नहीं हो। क्यों? क्योंकि उसको पता है कल पेपर होगा परसों। समझ रहे हो ना? तो ज़रूरत महसूस हो रही कि आज पढ़ेंगे तो परसों पेपर देंगे, ऐसा ही होता है। तो ज़रूरत मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। हाँ, तो ये तो हो गया रस्सी बाड़ लगाने वाली बात। अब मान लो इसमें दद्दू को हमारे मकई उगानी है, क्या उगानी है? मकई। आओ चलो यहाँ दिखाएं, हम कभी कभी रिपोर्टिंग वाला काम भी करते हैं, हम बहुत कुछ करते हैं अपनी ज़िंदगी में। देख रहे हैं मुझे, रिपोर्टर बन गए थे, अभी गांव गए थे ना, ये दो हज़ार उन्नीस का वीडियो है, तो इसमें हम दिखाए थे अपने गांव में कि कैसे किसान का जो खेत है वो जानवर खा जा रहे हैं। आवाज़ नहीं जा रही होगी,
जो बोलता है ना।
नहीं पड़ेगा इसमें, बोलिए बस आप। तो जितना भी मतलब इसमें लगता है उतना भी नहीं होता। नहीं पड़ा ना कुछ।
हाँ नहीं आता देखो अफसोस है और बहुत हो जाता है आती है।
जैसे आलू का पौधा भी दिखाया जब मतलब उग रहा है, सब खा ले रहे हैं।
सब खा ले जौने बो जौने सब खा लेता है।
अच्छा, धान वान भी खाते हैं?
सब चर लेता है धान गेहूँ जब तेरा सरसों सब।
आवाज़ थोड़ा आपको कम आई होगी इसमें।
आवाज़ नहीं आ रही होगी, लेकिन फिलहाल जो भी है मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ। ये दादा ये बता रहे हैं कि भैया जितना भी खेत है, जितना भी बोए हैं, मिर्चा तक खा जाते हैं जानवर आकर के, देख लो सब खा लेते हैं। ठीक है, तो ये बाड़ लगाने की जरूरत कब पड़ती है खेतों में? बाड़ लगाने की जरूरत तब पड़ती है खेतों में जब इस तरह के हालात हो जाते हैं मेरे भैया। हाँ, जब इस तरह के हालात, एक मिनट, जब इस तरह के हालात हो जाते हैं, किसानों के खेत पूरा पूरा जानवर खा जाते हैं, तब इसमें बाड़ लगाया जाता है। अब अगर दद्दू मक्का बोने वाले हैं, जो अभी दिखाया मैं इनको, हाँ हमारे गांव के ही हैं मतलब, तो गए दुकान पे हमें मकई का बीज दे दीजिए, तो दुकानदार पूछेगा कितना बोना है, तो कैसे बताएंगे ये? मान लो इनको नहीं पता, नया नया किसानी में जुटे हैं हमारे जैसे, तो कैसे बताएंगे दुकानदार को कि, कि कितना चाहिए? वो पूछेगा कितने एरिया में आपको बीज उगाने हैं, है ना, कितने क्षेत्रफल में, समझ रहे हो? तो अब भैया अगर इसमें मक्का बोना है, जोनहरी भुट्टा जिसे बोलते हैं, सभी जानते हो ना, तो वो किनारे किनारे नहीं बोया जाएगा इसे इसे, वो तो कुल बोया जाएगा, पूरे में बोया जाएगा ना। तो फिर अगर मकई बोना है तो उसके लिए हमें बीज लाने जाना है, तो कितना बीज लगेगा ये जानने के लिए हमें इसका एरिया पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए? एरिया पता होना चाहिए। अगर इसकी लंबाई चालीस चालीस थी, ये बीस थी, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा? चालीस गुणा बीस, लंबाई गुणा चौड़ाई ले लेते हैं, चार दूना आठ, यानी आठ सौ सेंटीमीटर नहीं मीटर में ना, आठ सौ मीटर स्क्वायर। हम उसको बताएंगे कि भैया आठ सौ मीटर स्क्वायर में हमें बोना है, वो दे देगा अपने हिसाब से। बात समझ में आई ना? भले पंद्रह मिनट लग गया, लेकिन आपको मैंने एकदम दिखा दिया, आप जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे कि हाँ क्षेत्रफल क्या होता है, परिमाप क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है। समझ गए ना? इस समय पता है आपको कितना बज रहा है? इस समय रात के एक बजकर इकतीस मिनट बत्तीस सेकंड हो रहे हैं। लेकिन हमारी कोशिश है ना, अब आपको हम कंटेंट ना एकदम ऐसा देंगे ना कि तुम ज़िंदगी में नहीं भूलोगे। होता है कंटेंट पे मेहनत करनी पड़ती है, रिसर्च करनी पड़ती है, टाइम लगता है, दिमाग लगता है, तब बनता है। live class में आकर के बक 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 दो मिनट में हो जाता है, उसमें कुछ नहीं होता है। क्यों? क्योंकि वो कंटेंट हमारा दस मिनट में बना रहता है और ये एक घंटा में बना है, एक घंटा में बना है, आधा घंटा में पढ़ाएंगे, डेढ़ घंटा में आपको बहुत कुछ दे देंगे। ठीक है, आइए, तो अब ये समझ गए आप, किताबी भाषा आप समझ गए। चल भाई, किताबी भाषा आप समझ गए, चलो आ, पीछे आ जाओ, आओ मैथ वाले बुक में आ जाएं। आइए अब हम मेन टॉपिक पे आते हैं जहाँ से हमें क्वेश्चन करने हैं।
देखो, कह रहा कि रविशंकर ने एक चित्र 60 सेंटीमीटर लंबाई का तथा चौड़ाई 20 सेंटीमीटर वाला एक आयताकार सीट पर बनाया है। रविशंकर एक लड़का है जिसने एक चित्र बनाया है, कलाकारी किया है। किस पेपर पर किया है? एक ऐसा पेपर पर किया है जिसकी लंबाई 60 सेंटीमीटर थी और चौड़ाई 20 सेंटीमीटर थी। और एक दूसरा भी बंदा है जिसका नाम मनु है, उसने 40 सेंटीमीटर लंबाई और 20 सेंटीमीटर चौड़ाई वाले एक आयताकार सीट पर एक चित्र इन्होंने बनाया है। ठीक है, इन दोनों चित्रों के अलग अलग फ्रेम तथा लेमिनेशन कराना है। बात समझ में आ रही जो भी मैं पहले बता चुका हूं, अब मत पूछना। फ्रेम और लेमिनेशन कराना है। कह रहा है कि यदि दोनों, आगे क्या कहता है, यदि फ्रेम का जो खर्चा है वो तीन रुपये पर सेंटीमीटर स्क्वायर हो, ठीक है, तो किस चित्र को फ्रेम कराने में ज़्यादा पैसा लगेगा, ज़्यादा खर्चा लगेगा। अब चित्र का मतलब यही समझ लो, या फिर आप ये समझ लो। अब मैं माता जी की फ़ोटो कैसे लेके आऊँ उठा के, वैसे पता नहीं ना आया था कब, नहीं लाऊंगा, जाने दो, मैं जो लिया हूँ वो ये भी उन्हीं का रूप है। आप देख लो यहाँ पे बुक, ज़्यादा कुछ नहीं दिखाऊंगा। आप ये देखो कि अगर इस बुक को हमें क्या करना है, एलिमिनेशन कराना है, वैसे गवर्नमेंट बुक है, कोई दिक्कत नहीं है, तो क्या करेंगे, अगर इसको हमें फ्रेम कराना है, फ्रेम मतलब चारों तरफ जो बाइंडिंग करवाते हैं, तो उसके लिए परिमाप। अगर लेमिनेशन कराना है, अब बुक का तो कोई लेमिनेशन कराएगा नहीं, बंद करवा दे इसको, एक पेज होता तो करवा सकता है ना। हम्म, तो क्या होगा, जो क्वेश्चन कह रहा है पहले हम वैसे इन दोनों को मान के चलेंगे, फिर हल करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन में कह रहा है पहले में पहले इसका निकालो। हम्म, अगर लेमिनेशन और फ्रेम दोनों की बात हो रही है तो पहले हम फ्रेम की बात करेंगे, ठीक है। कागज़ की सीट है, सीट सभी जानते हो। लेमिनेशन कराने का मतलब उसके ऊपर पॉलीथीन चढ़वानी है पूरा पूरा। अरे जैसे आपका मार्कशीट मिलती है एग्जाम में, रिजल्ट आता है ना, वैसे ही एक पन्ना है। लेमिनेशन का मतलब उस पर पूरा पूरा पन्नी चढ़ानी है, फ्रेम का मतलब किनारे किनारे बाइंडिंग करवाना बस। तो सबसे पहले हम एक एक का करते हैं, इसका चालीस है और बीस है। चलो आगे बढ़ो। आ, ये मान लो क्या है, चालीस है और ये क्या है, बीस है। तो पहले हम बात करेंगे फ्रेम की, ठीक है भैया। फ्रेम की बात करेंगे तो फ्रेम चारों तरफ लगता है, तो पहले इसका परिमाप निकालेंगे। परिमाप, अगर फ्रेम की बात करेंगे तो पहले परिमाप निकालेंगे इसका। तो परिमाप कितना आएगा, चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। यार चालीस था पहला वाले में, चालीस और बीस तो एकवा था, साठ और बीस था ना।
ठीक है, इसको चालीस बीस कर लेते हैं। हम्म चलो ठीक है, इसको चालीस बीस कर लेते हैं, पहले वाले के साथ कर लो साठ बीस, ठीक है। चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं, या फिर जो आयत का परिमाप होता है दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई सूत्र होता है। क्यों? क्योंकि लंबाई और लंबाई दोनों तरफ बराबर होती है, चौड़ाई चौड़ाई बराबर होती है, इसलिए फार्मूला लगता है। लेकिन आप सीधा सीधा भी निकाल सकते हो। साठ लंबाई हो गई एक तरफ की, साठ इधर की हो गई, प्लस बीस इधर की हो गई, प्लस बीस इधर की हो गई, तो बीस बीस चालीस और साठ साठ एक सौ बीस, एक सौ बीस चालीस एक सौ अस्सी, कितना? एक सौ अस्सी सेंटीमीटर। ये क्या हो गया? एक सौ अस्सी सेंटीमीटर परिमाप हो गया। कौन से वाले का हो गया भैया? रविशंकर वाले का, ठीक है। अब क्या पूछा था इसमें? कह रहा था तीन रुपये पर मीट सेंटीमीटर स्क्वायर की दर है फ्रेम कराने का खर्चा, ठीक है, तीन रुपये, तो किसमें ज़्यादा खर्चा लगेगा? चलो पहले तो इसका निकल गया। इसको हम वैसे दिख तो नहीं रहा है नहीं, लेकिन मान लेते हैं, मैथ में माना जाता है, ठीक है भैया। हम मान लेते हैं मनु वाली आकृति है जिसका चालीस ये लंबाई है इधर का, इधर का ये बीस है, इसको मान के चलते हैं, ठीक है। बाकी लग नहीं रहा चालीस बीस बराबर लग रहा है ना, मान लीजिए अभी के लिए। तो इसका जब परिमाप निकालोगे भैया तो क्या होगा बाबू? चालीस बीस है, इसका मतलब ये भी आयताकार है। हम्म चालीस इधर होगा, चालीस इधर होगा, तो चालीस प्लस चालीस और फिर बीस प्लस बीस दो बार, इधर भी बीस इधर भी बीस, तो इसको भी चालीस कर सकते हो, तो एक सौ बीस सेंटीमीटर। समझ में आया ना? एक सौ बीस सेंटीमीटर ना। कह रहा है कि इसका जो खर्चा था वो किस में दिया था? स्क्वायर में दिया था क्या? हम्म प्रति सेंटीमीटर है। स्क्वायर अगर रहेगा तो सब चीज़ के लिए तो वो नहीं अप्लाई होगा ना। यहाँ पर पर सेंटीमीटर है भैया, यहाँ स्क्वायर नहीं है, स्क्वायर नहीं है, नहीं तो फिर ये सिर्फ क्षेत्रफल के लिए काम आएगा। आ, ये पर सेंटीमीटर है, ठीक है। तो निकाल लीजिए, अब 180 आ गया, तीन रुपये है, एक सेंटीमीटर का खर्चा तीन रुपये है, तो 180 सेंटीमीटर का निकाल लोगे ना। अगले पेज पे बताऊं, चलो। अरे यार इस पेज तो छोड़ा था इसको, क्योंकि एक सेंटीमीटर का फ्रेम खर्च कितना है, एक सेंटीमीटर का देखो पर सेंटीमीटर तीन रुपये दिया था, अगर आप ध्यान दो ये थ्री पॉइंट जीरो लिखा है पर सेंटीमीटर, तो एक सेंटीमीटर का कितना है भैया, तीन रुपया है, इसलिए 180 सेंटीमीटर का कितना होगा, फ्रेम करवाने का खर्च 180 गुणा तीन बराबर अठारह तिहाई चौवन, पाँच सौ चालीस रुपया। ठीक है, ये किसका हो गया? रविशंकर वाली आकृति का हो गया। किसका हो गया? रविशंकर वाली। इस तरह से मन्नू वाली आकृति पे चलो, क्वेश्चन इसमें मैं ढेर सारा लिया हूँ। ठीक है, आओ चलो। हाँ, मन्नू वाली आकृति का क्या हो जाएगा, उसको भी निकाल लेते हैं। इसमें 120 आया है, लिखिए मनु, क्या मनु द्वारा बनाए गए चित्र या सीट का जो है आ, फ्रेम करवाने का खर्चा कितना आएगा? आपको मोटा मोटा आंसर बता देते हैं, तरीका सिखा रहे हैं, बाकी कहीं इसको परीक्षा में तो ऐसे लिखना है नहीं आपको, तरीका सीखिए कैसे होगा। ठीक है, तो भैया चूंकि एक रुपया नहीं, एक सेंटीमीटर का खर्चा कितना है? तीन रुपये है। एक सेंटीमीटर का खर्चा कितना है? तीन रुपया है, इसलिए 120 सेंटीमीटर का कितना हो जाएगा? 120 गुणे तीन बराबर बारह तिहाई छत्तीस, तीन सौ साठ रुपया। अब ये बताओ मुझे कि तीन सौ साठ रुपये मनु वाले में लग रहा है और रविशंकर वाले में पाँच सौ चालीस रुपये लगा था, तो किसकी सीट का फ्रेम करवाने में ज़्यादा खर्चा लगा? आंसर निकल गया ना, क्या जवाब आया? रविशंकर ना। अभी सिर्फ फ्रेम की बात हो रही है, अभी इसमें लेमिनेशन वाला हुआ ही नहीं। लेमिनेशन करवा दूं कि नहीं? करवा देता हूं। तो इनको मैं साइड में रख सकता हूं थोड़ा समेट करके, क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई फाई में फैल गए हैं, फिर इसी में करवा दूंगा। चल भैया, इधर दिख रहा है, इनको इधर साइड में रख दिया हूँ। ओके डन, चलो आ, ये हो गया। ओके दिख रहा है ना, वहाँ पे साइड में हल्का छोटा दिख रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं। चलो अब क्या करेंगे, पहले रविशंकर के बात करें। इसमें हमें क्या क्या दिया था? लंबाई चौड़ाई दिया है, हमें सबसे पहले क्षेत्रफल निकालना है। ठीक है, तो लंबाई साठ है, चौड़ाई बीस है, तो पहला क्षेत्रफल कितना हो जाएगा? लिखो रविशंकर वाले सीट का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई, छः दूना बारह, सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। और मन्नू वाले का क्या होगा? मन्नू वाले का क्षेत्रफल कितना होगा?
इसमें चालीस और बीस है तो मेरे भाई चार दूना आठ, ये आठ सौ सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा ना। इसमें एक सेंटीमीटर का कितना है? एक सेंटीमीटर का खर्चा तीन रुपये है, उसी हिसाब से इसको भी रख के कर लोगे, ये भी आंसर हो जाएगा। ठीक है, कोई डाउट किसी को नहीं ना? लेमिनेशन का खर्चा फ्रेम से ज़्यादा आएगा क्योंकि लेमिनेशन पूरे पूरे उस पर हो रहा है। समझ में आया? कोई डाउट नहीं किसी को ना? इसको भी तीन से गुणा करके कर लोगे। नहीं समझ में आएगा तो कमेंट करके बताना, बता दिया जाएगा। आगे बढ़ें, ये सब चीज़ आप समझ ही गए हो। क्वेश्चन कर लेते हैं अब। ये सब चीज़ आप, मुझे उम्मीद है पूरा समझ गए। नहीं समझ में आया तो बता देना मुझे नहीं समझ में आया। आइए, कह रहा है कि 10 मीटर गुणे 10 मीटर माप वाली एक दीवार में 3 मीटर गुणे 2 मीटर माप वाले दरवाजे का फ्रेम लगाया जाना है। यदि एक मीटर स्क्वायर दीवार पर पेंट करवाने की जो मजदूरी है वो ढाई रुपया है, तो पूरी दीवार पर पेंट कराने की कुल मजदूरी खर्च ज्ञात कीजिए। फ्रेम लगाया जाना है कि पेंट करवाया जाना है? फ्रेम यानी चौखट लगाया जाना है, ठीक है। फ्रेम मतलब क्या? चौखट, ठीक है। समझना, समझना मेरे भाई क्या करना है अब। आ, इसको पहले समझो मतलब करना क्या है। देखो ये कुछ ऐसे है, दिख रहा है आपको? ये क्या है जानते हो? ये एक दीवार है, दिख रही है, इसमें एक दरवाजा लगा है। अब इस पूरे दीवार पे क्या करना भैया? पेंटिंग करवानी है। क्या करवाना बाबू? पेंटिंग करवानी इस पूरे दीवार पे कुल। तो अगर पूरे दीवार पे कुल पेंट करवाना है तो ये बताओ दीवार में ही पेंट करवाना है ना? इस दरवाजवा पे पेंट नहीं लगना चाहिए, नहीं तो ये बर्बाद हो जाएगा। इस पे पेंट नहीं लगना चाहिए। बोलो सही बोल रहे हैं कि नहीं? किसी के घर में अगर पेंट होता है, दीवार पुताई होती है, तो क्या दरवाजों में पोत देते हैं का? बोलो जल्दी बताओ, कमेंट करो। नहीं ना, दरवाजे का कलर अलग रखा जाता है ना। तो अब क्या करना है हमें, इस पूरी दीवार का क्या निकालना है हमें, इस पूरी दीवार का मेरे भैया क्या निकालना है, इसका एरिया निकालना है और उसमें से दरवाजे का एरिया घटा देना है, ठीक है, क्योंकि इसको पेंट कराने का खर्चा दे रहा है कुछ हिसाब से, ऐसे फ्री में नहीं है ना। तो पहले पूरे दीवार का क्षेत्रफल निकालेंगे, उसमें से इस दरवाजे वाले का जो क्षेत्रफल है उसको घटा देंगे इतना, ठीक है भैया। तो जितना बचेगा उसको दिए गए रेट से गुणा कर लेंगे, वही आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया ना? कोई डाउट नहीं ना किसी को? कोई डाउट तकलीफ होगी तो बता देना, टेंशन नहीं लेना, ठीक है। अब मुझे लगता है कैमरा की बैटरी चार्ज नहीं है, बदलना ही पड़ेगा मुझे। तो हो सकता है वीडियो में दस सेकंड अंधेरा होगा तो कहीं जाना नहीं भाग के। दस सेकंड अंधेरा होगा बस, उससे ज़्यादा नहीं, तुरंत आ जाऊंगा फिर, ठीक है, रुकना।
तो ये बैटरी लग गई है। चलो आ गया डन, ठीक है। तो अब इसे कर लेते हैं क्वेश्चन। चलो भैया, तो सबसे पहले क्या निकालेंगे जानते हो? दस सेंटीमीटर गुणे दस सेंटीमीटर माप वाली दीवार में, जो दीवार की माप है वो दस गुणे दस की है, ठीक है, लंबाई दस भी है, चौड़ाई भी दस है। तीन गुणे दो माप वाले दरवाजे का फ्रेम लगाया जाना है और इसमें पेंट भी करवाना है। तो सबसे पहले हम दीवार का क्या निकालेंगे, क्षेत्रफल निकालेंगे। लिखो लिखो फट से। <clears throat> दीवार का क्षेत्रफल अलग से निकालेंगे, दरवाजे का क्षेत्रफल अलग से निकालेंगे, ठीक है। चलो आ, इसको मैं छोटा कर देता हूँ। लिखो दीवार का क्षेत्रफल बराबर, देखो आ, इसको मैं इसमें साइड में रख के समझा देता हूँ। भाई थोड़ा सा इधर आ जाओ यार, काहे परेशान कर रहे हो। चलो ये दस गुणे दस वो बोल रहा है, हम इसको मान लेते हैं ये आयताकार है, इसको वर्ग आकार मान लेते हैं, ठीक है, दस गुणे दस, ठीक है। चलो भैया लिखिए, दीवार का क्षेत्रफल बराबर, क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, दोनों तरफ दस दस बता रहा है तो सौ सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। सेंटीमीटर में ही दिया है ना, मीटर में दिया है, सब मीटर में दिया है, ठीक है। तो सौ मीटर स्क्वायर, ठीक है भैया, कितना सौ मीटर स्क्वायर क्या हो गया दीवार का क्षेत्रफल। दरवाजे का क्षेत्रफल निकालो, दरवाजे का क्षेत्रफल देखो, दरवाजे में बोल रहा है भैया कि दो मीटर ये चौड़ा है बाबू और ये तीन मीटर लंबा है, ऐसा उसमें दिया है, ठीक है। तो दरवाजे का क्षेत्रफल निकाल लो, तो जितना एरिया ये टोटल दीवार का आया है उसमें से दरवाजे का क्षेत्रफल घटा देंगे, तो जो बचेगा वो पेंट कराने का दीवार का खर्चा होगा। तीन गुणा दो बराबर छः मीटर स्क्वायर। अब लिखो, चूंकि पेंट सिर्फ दीवार पर करवाना है, चूंकि पेंट लिख लीजिए, मैं लिखूंगा नहीं, लिखो, चूंकि पेंट सिर्फ दीवार पर करवाना है इसलिए इसलिए दीवार लिखो पर करवाना है, इसलिए कुल दीवार का क्षेत्रफल माइनस दरवाजे का क्षेत्रफल, दरवाजे का क्षेत्रफल, ठीक है, करके हम दिए गए रेट से गुणा करेंगे, ठीक है, दिए गए रेट से क्या करेंगे, गुणा करेंगे, जिससे हमारा आंसर आ जाए कि कितना खर्चा लगेगा। मेरी बात आप सभी समझ पा रहे हो? तो नीचे लिखो, दरवाजे को छोड़कर, दरवाजे को छोड़कर बची दीवार का क्षेत्रफल बराबर, दरवाजे को छोड़कर बची दीवार का क्षेत्रफल, दरवाजे को छोड़ करके बची दीवार का क्षेत्रफल बराबर, लिखो कितना हो जाएगा, 100 माइनस छः बराबर 94 मीटर स्क्वायर। कितना हो गया, 94 मीटर स्क्वायर। अगर हम दरवाजे की जगह को छोड़ दें तो सिर्फ और सिर्फ जो दीवार बचती है, ये इतना स्पेस वाली जो जगह बच रही उसका क्षेत्रफल 94 मीटर स्क्वायर। ठीक है, समझ गए ना? अब लिखिए, क्या लिखोगे, अब इसका जो खर्चा निकालना है उसको गुणा कर देंगे। लिखिए, अब पेंट करवाने की कुल मजदूरी बराबर, आ, इसी में इसको लिख देंगे हम, ठीक है, इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं फिर, क्योंकि बहुत ज़्यादा फैल गया ये। अब पेंट करवाने की कुल मजदूरी निकाल लेंगे, गुणा कर देंगे, बस हो गया। दिख रहा है ना? हम्म, लिखो, अब पेंट कराने की कुल मजदूरी करवाने की कुल मजदूरी बराबर कितना हो जाएगा, ढाई रुपये पर सेंटीमीटर, ऐसे कुछ कहा था ना, देख लेते हैं। एक मीटर स्क्वायर दीवार पर पेंट कराने की जो मजदूरी है वो ढाई रुपया है, ठीक है। तो पूरी दीवार पर पेंट कराने की कुल मजदूरी खर्च ज्ञात कीजिए। आइए, ढाई रुपया से क्या करेंगे भैया, गुणा कर दो बबुआ, दो दशमलव पाँच जीरो से नाइन्टी फोर को गुणा कर दीजिए। कर लोगे सभी ना? कितना आएगा लगभग में, करके देखो भाई, सभी लोग करो, जल्दी बताओ।
कितना आएगा? दो सौ पैंतीस के लगभग आएगा, दो सौ पैंतीस रुपये ना। देखो चौरानबे का इसमें दो दो गुना करो पहले वैसे ही, तो दो सौ में से आठ कम दो सौ पैंतीस आएगा। कितना आएगा? दो सौ पैंतीस रुपया। सबको समझ में आया? मुझे लग रहा है बहुत बड़ी क्लास हो जा रही क्या? नहीं, कोई दिक्कत नहीं, समझ में आ गया सभी को ना, कोई दिक्कत नहीं, लिख लीजिए। इसका पीडीएफ PVR Study के Telegram channel पे भेज देंगे, ठीक है भैया, भेज देंगे। वीडियो की क्वालिटी अच्छा करके देखोगे तो ये दिख जाएगा। और अगर आपने मेरी बातों को सुना था तो मैं बोल बोल करके लिखा था, कोई दिक्कत नहीं, लिख लोगे, ठीक है। आपको सिर्फ समझ के चलना है क्वेश्चन बस। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आयताकार सीट का क्षेत्रफल 500 मीटर स्क्वायर है, यदि सीट की लंबाई 25 सेंटीमीटर है तो इसकी चौड़ाई क्या होगी, और आयताकार सीट का परिमाप यानी Perimeter भी ज्ञात कीजिए। ये मान लीजिए वो क्या है, आयताकार सीट है जिसका Area दिया है बाबू 500 मीटर स्क्वायर, ठीक है। कह रहा है कि यदि इसकी लेंथ जो है वो 25 सेंटीमीटर है, कितना है भैया, 25 सेंटीमीटर है, तो इसकी ये ब्रॉथ, ये बगल वाला जो ब्रीथ है, ये बी, ये निकालना है। कैसे निकालेंगे? आयताकार है, आयत का क्षेत्रफल दिया है, ठीक है। चलो बहुत आसान है, निकल जाएगा। लिखो आ, हल लिखो, आयत का क्षेत्रफल बराबर, आयत नहीं लिखो, आयताकार सीट का क्षेत्रफल बराबर, लिखिए जरूर, बिना लिखे काम नहीं चलेगा। लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, जो आयत का क्षेत्रफल होता है वही इसका भी होगा। तो भैया बाबू ये 500 दिया है, लंबाई भी इसमें 25 दिया है, चौड़ाई नहीं दिया था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलो तो ये हो जाएगा 500 बटे इधर आएगा 25 बराबर चौड़ाई, कोई दिक्कत नहीं किसी को। 25 से कट जाएगा, 25 दूना 50, 20, कितना आ गया, मतलब चौड़ाई कितना आ गई 20। हम कह सकते हैं कि चौड़ाई कितना आई 20 मीटर, सब मीटर में दिया है ना। एक मिनट, इसमें क्षेत्रफल अगर मीटर स्क्वायर में है तो ये लंबाई सेंटीमीटर में कैसे है? सब एक ही राशि में रहेगा, चाहे जो जिसमें रहे, ठीक है। तो इसको भी मीटर बना लेते हैं, टेंशन मत लो, इसको भी मीटर बना लो। क्या करेंगे, इसको भी मीटर बना लेते हैं। ए गायब हो जा तुम, चल निकल ले। ये भी क्या हो गया मीटर, सब एक ही राशि में होना चाहिए, ठीक है भैया। तो ये क्या हो जाएगा मीटर।
कह रहा था आयताकार सीट का परिमाप भी ज्ञात कीजिए, तो ये कितना आ गया, पच्चीस था ही, ये बीस आ गया, ठीक है। तो निकाल लीजिए, परिमाप भी निकाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। परिमाप जानते हो क्या होता है, चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं। पच्चीस ये है यार, ये पच्चीस था भैया बाबू, कितना था, पच्चीस मीटर था, ठीक है। पच्चीस इधर का, पच्चीस इधर, पचास और बीस इधर का, बीस इधर का, तो पचास चालीस कितना हो जाएगा, नब्बे, कितना हो जाएगा, नब्बे मीटर परिमाप, ठीक है। लिख लो चाहे तो, परिमाप बराबर नब्बे मीटर, परिमाप बराबर नब्बे मीटर। कुछ लोगों के मन में होगा कि यार ये कैसे निकाल दिए परिमाप, हल तो किए नहीं। चलो हल करके विस्तार से दिखा देता हूँ, मैं खुद नहीं संतुष्ट हूँ ऐसे। आ, आगे जगह नहीं है ना, करके दिखा देता हूँ, रुको एक मिनट। आ, परिमाप करके दिखा देता हूँ, फिर नौ नंबर पे लौटूंगा बाद में। चलो, आयताकार जो सीट थी वो क्या थी, अभी मैं निकाला, आपने देखा होगा, ये पच्चीस था ना भैया, ये बीस आया था ना बाबू। इसका क्या करना है, परिमाप। तो आयत का जो परिमाप होता है वो क्या होता है जानते हो, लिखो, आयताकार सीट का परिमाप बराबर, आयताकार सीट का परिमाप बराबर दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई। ये सूत्र होता है रियल में मैथ वाला, ठीक है। Two into L plus B भी लिखते हैं लोग। तो टू इंटू एल कितना है पच्चीस, बी कितना है बीस, तो टू इंटू ये फोर्टी फाइव इक्वल नब्बे मीटर, ये आंसर आया। सबको समझ में आया? पक्का समझ में आया ना अच्छे से? अगर बीच में आवाज़ नहीं आएगी मेरी, एक आध सेकंड रुक जाएगी ना, तो भागना घबराना नहीं, हम तुरंत माइक चेंज करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये डिस्चार्ज होने वाला है, ज़्यादा चार्ज नहीं। अब चलें पीछे नौ नंबर पेज पे फिर से आए। नौ नंबर पे पहुंच गए थे ना हम लोग, ज़्यादा नहीं बचा, अब हो गया। तो इस तरह से ये क्वेश्चन फाइनल आप समझ चुके हैं। अगला नेक्स्ट स्लाइड, अगला क्वेश्चन कहता है अनु अपने घर के सामने वाले बगीचे में तीनों ओर बाड़ लगाना चाहती है। इनमें से एक बाजू की लंबाई बीस मीटर है तथा प्रत्येक बाजू की लंबाई जो है वो बारह बारह है। तो एक सौ पचास रुपये पर मीटर स्क्वायर की दर से बाड़ लगाने का खर्चा क्या आएगा, व्यय क्या आएगा, कॉस्ट क्या आएगी। देखो सिंपल में अन्नू एक लड़की है, क्वेश्चन का तर्क समझना। कह रहे कि अपने घर के सामने वाले बगीचे में, घर के सामने का मतलब जानते हो, एक तरफ तो घर है, जैसे मान लो मैं यहाँ खड़ा हूँ तो एक तरफ तो मैं हूँ, तो इधर तो कोई बाड़ लगाएंगे नहीं भैया हो। अगर खेत के जस्ट किनारे घर बना है, अगर आप उसके किनारे किनारे खंभा बांध रहे हो, तार लगा रहे हो, अपने घर के सामने थोड़ी लगा लोगे, नहीं तो कैसे जाओगे खेत में, है ना। तो उधर नहीं लगाना है, इसका मतलब तीन ही तरफ लगाना है। तो पूछ रहा है कि इसमें डेढ़ सौ रुपये पर मीटर स्क्वायर की दर से बाड़ लगाने का खर्चा क्या लगेगा। अभी पहले बताया हूँ शुरू में, अगर बाड़ लगाना है मतलब चारों तरफ लगाना है किनारे किनारे, तो परिमाप निकालेंगे। तो लिखो, क्या लिखोगे, लिखो, हल लिखे हैं यहाँ पे। अन्नू के खेत का, खेत का परिमाप क्या निकालेंगे, परिमाप। आ, देखो पहले तो अन्नू का खेत समझ लेते हैं कैसे होगा। हम्म, क्वेश्चन छोटा कर दें, ठीक है, क्वेश्चन छोटा कर दे रहा हूँ। पहले अन्नू के खेत में चलते हैं। अन्नू का खेत कैसे होगा पहले इसको समझ लेते हैं, फिर हम बाड़ लगाने का खर्चा इसको दे देंगे। चल भैया इधर दिख रहा है, चलो आओ। आ, अन्नू का जो खेत है वो कुछ ऐसे होगा। अन्नू का खेत क्या होगा, कुछ ऐसे होगा। आ, इधर साइड में देखो ऊपर दिख रहा है, इधर साइड में अन्नू का घर है। क्या है इधर, इधर अन्नुआ का घर है। तो इधर क्या करेंगे, इधर कलर अलग कर देंगे। इधर हमें बाड़ नहीं लगानी है, इधर अन्नुआ का घर है तो इधर बाड़ नहीं लगानी है, बाड़ केवल इधर लगानी, इधर और इधर। इसमें एक साइड बीस है, सेंटीमीटर या मीटर क्या था, हाँ बीस मीटर था। एक साइड क्या था भैया, बीस मीटर था बाबू, बाकी दोनों साइड बारह मीटर और बारह मीटर था। तो कह रहा था कि इसका जो है डेढ़ सौ रुपये पर मीटर स्क्वायर की दर से बाड़ लगाने का खर्चा कितना आएगा। चलो आसानी से निकाल लेते हैं। परिमाप बराबर क्या होगा, चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं, अच्छे से जानते हो आप। तो चारों भुजा तो है ही नहीं है, तीन भुजा है, तो तीन भुजा जोड़ लेंगे, बीस धन बारह धन बारह, बारह बारह चौबीस धन चौवालीस क्या आएगा मीटर। ये परिमाप क्या आ गया, चौवालीस मीटर। अब बाड़ लगाने का कुल खर्चा, बाड़ लगाने पर कुल खर्चा।
कितना आएगा? चौवालीस गुणा कितना? ए भाई कितना? डेढ़ सौ रुपये लग रहा था ना पर मीटर में, तो डेढ़ सौ से गुणा कर दो, गुणा कर लीजिए, जीरो लिख लीजिए, पंद्रह चौका साठ का जीरो हासिल छः, पंद्रह चौका साठ छः छाछठ, यानी छः हज़ार छः सौ रुपये। कितना लगेंगे? छः हज़ार छः सौ रुपये। कोई प्रकार का डाउट तकलीफ तो मुझे बता देना, टेंशन नहीं लेना। आगे बढ़ चलूँ, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, बताना नहीं समझ में आएगा। कह रहा है एक तार दस सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग के आकार का है, यदि इस तार को दोबारा मोड़ करके बारह सेंटीमीटर लंबाई वाला आयत बनाया जाता है तो इसकी चौड़ाई ज्ञात कीजिए। आ, किसका क्षेत्रफल अधिक होगा, वर्ग का या आयत का, ये भी पूछा है। बहुत आसान है। एक कोई तार है यानी वायर है, ठीक है, आ, उसको क्या करना है, उसको तोड़ करके आयत के आकार का बना देना है। अब मैं अगर कोई तार ले भी आता हूँ यहाँ पर, देखो ये क्या भैया, एक वायर है, हम्म, कह रहा है कि दस गुणे दस भुजा वाले वर्ग के आकार का है। इसका मतलब ये कि दस इधर भी है ऐसे, दस इधर भी है और दस इधर भी है, ठीक है, और दस इधर भी है, मतलब चारों तरफ दस दस है। फिर इसको तोड़ करके कह रहा है बारह का आयत बनाओ, तो आयत मतलब इधर ज़्यादा हो जाएगा, इधर भी ज़्यादा हो जाएगा, इधर और इधर कम हो जाएगा, है ना, समझ रहे हो। वैसे तो इसको तोड़ेंगे तो बड़ा गड़बड़ है, ये तोड़ पाएंगे नहीं, लगा पाएंगे, बस आप समझ गए होंगे। चलो आओ, चलो अब समझना, ये है वो आयत दस सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसको क्या करना है, तोड़ करके क्या बनाना है, आयत बनाना है। तो कह रहा है कि फिर इसकी चौड़ाई क्या होगी, इसकी आयत की चौड़ाई ना, ठीक है, बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले हम इसका निकालेंगे कि इसकी लंबाई है टोटल कितना, परिमाप निकालेंगे, ठीक है। तो लिखो सबसे पहले वर्ग का परिमाप, अ, सबसे पहले वर्ग का परिमाप, वर्ग का क्या परिमाप, परिमाप बराबर क्या होगा, देखो चारों भुजाओं के जोड़ को परिमाप कहते हैं, क्योंकि वर्ग में चारों भुजाएं बराबर होती हैं, इसलिए इसका सूत्र होता है चार गुणे भुजा, चार गुणे भुजा। तो चार गुणा भुजा दस है बराबर कितना हो जाएगा, चालीस सेंटीमीटर। कितना है, चालीस सेंटीमीटर। आगे कहता है मेरे भाई कि दोबारा मोड़ करके बारह सेंटीमीटर लंबाई वाला आयत बनाना है, ठीक है, बहुत आसान है, इजी है। अब आगे देखना, बारह सेंटीमीटर वाला अब हमें इसको मोड़ करके आयत बनाना है, यानी हमें बारह सेंटीमीटर लंबाई का आयत इधर बनाना है और बारह सेंटीमीटर इधर होगा। टोटल तार की लंबाई चालीस सेंटीमीटर है, याद रखना।
सेंटीमीटर हर जगह दिया है, अभी सेंटीमीटर, ठीक है। टोटल चालीस ही सेंटीमीटर है, जिसमें से कह रहा है अगर आयत बनाओगे तो बारह बारह का बनेगा, तो यानी बारह बारह चौबीस तो इधर यूज हो गया। अब ये बताओ अगर तार चालीस सेंटीमीटर का था और चालीस सेंटीमीटर में से चौबीस सेंटीमीटर इसमें यूज हो जा रहा है, तो बचा कितना भैया? चालीस में से चौबीस निकाल दोगे सोलह बचा, सोलह बचा ना। अब चूंकि आयत की जो चौड़ाई होंगी दोनों तरफ बराबर होंगी, ऐसा तो है नहीं कि इधर ज़्यादा इधर कम, बराबर होगी ना, आयत की सम्मुख भुजाएं बराबर होती है ना। तो सोलह जो बचा था आधा आधा बांट दो, कितना हो गया? आठ आठ ना, कितना हो गया? आठ आठ। तो हम कह सकते हैं कि इस नए बने हुए जो आयत है उसकी जो चौड़ाई है वो कितना होगी बबुआ? आठ सेंटीमीटर होगी भैया। कितना होगी? आठ सेंटीमीटर। समझ में आ गया सभी को? लिख लो जल्दी से, कोई दिक्कत परेशानी नहीं किसी को ना। आगे बढ़ें। और पूछा था क्या, कह रहा था किसका इसमें क्षेत्रफल अधिक होगा ना, ये मिट गया कब, किसका क्षेत्रफल अधिक होगा, किसका क्षेत्रफल अधिक होगा? तो क्षेत्रफल भी निकाल लो, कोई दिक्कत नहीं है। इसका क्षेत्रफल निकालोगे तो दस गुणे दस सौ आएगा, क्या आएगा? सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका क्षेत्रफल कितना आएगा? अगर ये बारह या आठ आए तो कितना आएगा? बारह अट्ठे छियानवे आएगा, कितना आएगा? छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर। यानी सिंपल सा है, वर्ग का क्षेत्रफल ज़्यादा आएगा। कितना आएगा भैया? वर्ग का क्षेत्रफल ज़्यादा आएगा बाबू, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना। आगे बढ़ें, लास्ट क्वेश्चन है आज का, ये लास्ट क्वेश्चन है, खत्म हो गया पूरी कहानी। चलो, कह रहा है कि एक वर्ग, एक वर्ग और एक आयत का क्षेत्रफल एक समान है। यदि वर्ग की भुजा 40 सेंटीमीटर है और आयत की चौड़ाई जी 25 सेंटीमीटर है, तो आयत की लंबाई और परिमाप ज्ञात कीजिए। बहुत आसान है। चलो देखो भैया, एक वर्ग है एक आयत है बाबू, ठीक है, दोनों का जो Area है समान है। यदि वर्ग की भुजा 40 सेंटीमीटर है, इतना बड़ा क्वेश्चन, 40 सेंटीमीटर भुजा, एक मिनट रुको, क्वेश्चन देखने तो यही है, हाँ 40 ही है, ठीक है। ये कितना है? 40 सेंटीमीटर, इसको मान लेते हैं, तो चारों तरफ 40 40 होगा। अब आयतवम का कह रहा है, कह रहा है इसकी चौड़ाई 25 है, क्या है? चौड़ाई 25 सेंटीमीटर है ना, तो आयत की लंबाई ज्ञात कीजिए। देखो अगर इनके दोनों Area बराबर हैं तो क्या करोगे आप, दोनों का सूत्र बराबर कर दोगे, ठीक है भैया, क्या करोगे, दोनों के फार्मूले बराबर कर दोगे। चलो करके देखो, आयत का क्षेत्रफल बराबर वर्ग का क्षेत्रफल, बहुत आसान है यार। इसका हमें लंबाई निकालना है, कैसे लिखो, आयत का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणे चौड़ाई। हम्म? अब चूंकि दोनों का क्षेत्रफल बराबर है कह रहा है, और इसमें से हम इसका क्षेत्रफल आसानी से निकाल सकते हैं क्योंकि इसकी भुजा दी गई है, तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर, यानी चालीस का स्क्वायर, मतलब चार चौका सोलह सौ सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है। तो ये सोलह सौ हम यहाँ रख सकते हैं। क्यों रख सकते हैं? क्योंकि दोनों का Area बराबर है ऐसा कहा गया है। तो हमने इसका Area निकाल के इसमें ले जाकर फटक दिया। अब लंबाई गुणे चौड़ाई पच्चीस है, तो यहाँ से लंबाई निकाल लो, पच्चीस इधर आएगा, कट जाएगा, इससे भाग दे के देखो कितना आएगा, भाग देकर देखो चौंसठ आएगा ना, कितना आएगा? चौंसठ आएगा। कर लेना, कोई दिक्कत आएगी तो बता देना। पच्चीस से भाग करोगे इधर ला करके सोलह सौ को चौंसठ आएगा। सभी को समझ में आया? क्लास थोड़ी बड़ी भले हो गई लेकिन आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, है ना? कोई डाउट है तो बता दो मुझे। इसमें किसी को कोई डाउट तकलीफ नहीं ना भैया? तो ये भी एक क्वेश्चन था जो मैं आपको लास्ट में करके दिखा दिया हूँ। हम्म, इसको लेकिन यहाँ दिखाना नहीं है, इसको मिटाई देता हूँ। आप समझ गए ना? कोई प्रकार की इंक्वायरी है, कुछ भी कहना है तो कमेंट करके बताइए। और अगर आपने इस वीडियो को यूट्यूब पर देखा ना तो PVR study application download करिए और एप्लीकेशन में जा करके प्यार से पूरा पढ़िए एक तरफ से, ठीक है? हम्म, समझ गए ना? नीचे स्क्रीन पे इतना देर तक नंबर चल रहे थे, अगर आपने देखा होगा। मिलते हैं फिर अगली क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। इन्हीं बातों के साथ आज के लिए बस इतना ही, विदा दीजिएगा। मिलते हैं फिर अगली क्लास में, अगली क्लास में, नेक्स्ट क्लास में एक अच्छे उम्मीद के साथ। Thank you.